हे एलो फ्रेंज मैं हूं मुर्ण मुर्ण क्राइमिन हिंदी के एक और ने एपिसोड में आप सब का स्वागत है बीना कोई टाइम वेस किये चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं दोस्तों आज की कहानी है बॉबी जो लॉंगी सीरियल किलर के बारे में ये भी एमेरिका का एक सीरियल किलर था और बहुत ही जादा खुंकार सीरियल किलर था इसका जो क्राइम का इतिहास है इसमें इसने 10 औरतों का खून किया था और 50 से जादा रेप किये थे लेकिन दोसे अमेरिका में इस तरह के बहुत ही जादा सीरियल किलर्स रहे हैं, खासकर 70s और 80s के टाइम में, तो इस केस में खास बात यह है कि इसका जो आखरी शिकार था, एक 17 साल के लड़की, लीजा मेगवी करके, वो इसके चंगुल से भागने में एकदम कामियाब हो ग जागी थी, ऐसे चाला की करके, कुछ प्लैन करके, वो बहुत ही जादा इंट्रेस्टिंग है, और भागने के बाद इसने पॉलिस को इत्तिला कर दी, और उसके बाद ही Bobby Joe Long को गिरफतार किया गया, तो कहानी शुरू करने से पहले, प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक जगह है अमेरिका में, लेकिन दोसर, 1984 में इस जगह में लर्कियों के बीच में एकदम आतंग हो गया था, चाहिए वो कोई स्टूडेंट हो, कोई भी काम करती हो, सेक्स वरकर हो, या फिर कोई डैंसर हो, एक आदमी ने लर्कियों पर एकदम आतंग मचा रखा था, वो भी पहले से कर रहा था, और करीब पचास से ज़्यादा रेप्स ये कर चुका था, ये कहान इशी शैतान आदमी की है, और इससे बच चुकी एक मासूम लर्की, 17 साल की, लीजा मैगवी, उसके उपर है, अब जूसरी से क्राइम के बार में चर्चा करने से पहले, इसका जो अर पहले लाइफ के बार में इतना ज़्यादा इंफ्रमेशन तो नहीं है, लेकिन हाँ, एक बात है कि इसके पेरेंस का जो रिलेशनशिप था वह बिलकुल अच्छा नहीं था, और इसके और इसके मा का रिलेशनशिप भी बहुत ही ज़्यादा खराब था, ये जब पैदा इसके जो इसो स्ठन हैं वो बहुत ज़यादा लडगीयों जैसे हो गये थे अब लगिताझा प्योत नहीं चीज के बहुत जादा थे चीज के बिशने हैं चुटा थे दो इसका इसका बहुत ही जादा माजा को ढूंए जाता थे शन इसके सर पर बहुत बार चोट लगी थी अब जिसे मैं आपको कहा कि इसका और इसके मां का जो रिलेशनशेप ता वह बहुत ही दिश्फंक्शनल था वह अपने टीनेज सालों तक अपनी मां के साथ ही सोता था इसके मां और इसके फादर का डिवोर्स हो जाता है डिवर्स के बाद इसकी जो मा होती है वो हर रोज अपने जॉब के बाद अलग-अलग बॉइफ्रेंज के साथ अपने घर आती है और ये सब देखके इसका एक जम अलब दिमाग खराब होता है बहुत ही इसको बुरा लगता है इसकी एक गल्फरेंड भी होती है और 1974 में ये दोनों शादी कर लेते हैं और इसके दो बच्चे भी होते हैं अब दोस्तों भात करते हैं इसके क्राइम्स के बारे में इसके क्राइम्स बहुत ही ज़्यादा भयानक होते हैं पहले तो इसने खून करना शुरू नहीं किया था पहले ये सिर्व रिप करता था और ये किस तरह से अपने शिकार को फशाता था वो बहुत ही ज़्यादा भायंकर है ये क्या करता था ये अखबार में जो classified ads होते हैं वो सब ये परता था और उसमें से अगर किसी महिला ने एड दिया है समझ लेज़े किसी को plumber चाहिए या mechanic चाहिए या किसी तरह के dating कोई classified ad भी हो सकता है तो ये उसमें वो आदमी बनकर चला जाता था जैसे अगर किसी महिला को कोई mechanic चाहिए तो ये mechanic बनकर उस घर में पहुँच जाता था पैनी saver करके एक अखबार के ad का इसने बहुत ही जादा इस्तमाल किया था उसकी बाद ये आदमी उस ओरत के घर पहुच जाता था और फिर वो ओरत को किसी ना किसी बहाने से बोलता था कि उसको बातरों जाना है या फिर किसी दूसरे रूम में जाना है और वहां पे जाके वो एक अपना एक रेप किट निकालता था रेप किट मतलब रेप करनी के लिए जैसे कोई रसी हो कोई कुछ भी हो वैसा सामान वो अपने साथी लेके घुमता था तो वह निकालके फिर उस औरोत को ओवर पावर कर लेता था फिर भूरी तरह से उसका रेप करके और उसको लूट के पैसा वैसा सब लूट के वहां से भाग जाता था इसने ये चीज पचास बार से जादा की है इन सब चीजों के लिए 1981 में इसको पकरा भी गया था इसके ओपर ट्रायल भी हो था लेकिन पता नहीं किस बहाने से ये उस ट्रायल से बज़ गया और बाईज़द बरी हो गया अब इसके बाद 1983 में ये टेमपा बे में शिफ्ट हो जाता है और 1984 में ये अपना पहला खुन करता है वो एक 20 साल के लरकी को एसल्ट करता है उसके बाद उसका रेप करता है और बुरी तरह से उसका खुन कर देता है फिर उसकी लाश दूसरे दिन लोगों को मिलती है जो ए आने वाले आठ महींदों तक ये करीब 10 महिलाओ का रेप मर्डर किड्नैप ये सब करता है और ये सारे क्राइम्स टेमपा बे एरिया के आसपासी किये गए है जो विक्टिम्स के बोडी है उनको ऐसी सुनसान जगह पे फेका जाता है कि कई दिनों बाद ही वो मिलते है पु ये फिर एसी महिला है जो घर में अकली है और घर में कोई नहीं है तो एसी महिला को ये अपना शिकार बनाता है इन महिलाओ को शिकार बनाने के लिए कई बार उनको स्टॉक भी करता है और जब ऐसा मौका मिला कि हो महिला अकली है उसी समय वो उनके पास जाके फोर्सफुल करने के दिन उस दिन खतम होने वाला था जिस दिन ये अपने आखरी शिकार को किड्नेप करता है उस लरकी का नाम होता है Lisa मैक वह सिर्फ 17 साल की और ये बार के पास वे अपना cycle चला रही होती जहां से इस आदमी ने उसको किड्नेप कर लिया यह डेर था November 3, 1984 लिसा मैक वी जो सिर्फ 17 साल मैमी के ती वह cycle चला के गर से अपने काम के लिए जा रही थी किसी बहाने से बोबी ने उसको किड्नेप कर लिया और अपने कार में मिठा लिया उसके बाद वो उसको अपने घर में लेके चला गया अब आने वाले 26 गंटे तक इस आदमी ने रिपीटेडली कई बार लीशा का रेप किया लेकिन लीशा दूस्तों कोई ऐसी वैसी लड़की नहीं थी वो बहुत हिम्मत वाली लड़की थी और उसको पता था कि उसके साथ अभी जो रेप हो रहा है वो तो कुछ भी नहीं आने वाले कुछ टाइम में उसका खून भी होने वाला था वो एकदम समझ गई थी कि उसका आन्त एकदम नजदीक है जब उसके साथ पूरा ये सब टॉर्चर हो रहा था तो वो ब्लाइंड फोल्डर भी थी उसके आखों में पट्टी लगी हुई थी उसके बाद भी लीशा ने सोचा कि अगर वो कुछ ना कुछ निशानी छोड़ देगी इस घर में जैसे फिंगर प्रिंच वगेरा या अपनी कोई चीज तो बाद में फ्यूचर में पुलीस को इससे मदद होगी और यार्मी पकरा जाएगा सोची है ऐसे सिट्वेशन में भी लीशा के दिमाग में यह सब चल रहा था तो उसने फिंगर प्रिंच उस घर में पूरी तरह से रख दिये टॉइलेट में हो किसी दर्वाजे में पूरी तरह में लगा दिया फिंगर प्रिंच हर जगा अब 26 गंटे के बाद जो बोबी है उसने लीशा को छोर दिया एक जगर पे सुंसान जगर पे उसने लीशा को छोडिया उसके बाद पूलीस के पास गई और कंप्लेन кино की कि उसके साथ इस तरह से रीdollar है और जिसने किया है most बहुत सारे मदलब जो क्लूज हैं उसने पुलीस को दिये और इन ही क्लूज की मदद से कुछी घंटो बाद बाद बॉबी को पकरा गया था लिसा नहीं यहां तक बोला था कि जो गारी है जो आर्मी युज कर रहा है वो गारी का मॉडल ब्रैंड सब उसने पुलीस को बोला था इस case में ऐसी भी एक सुराख था कि जितनी सारे bodies मिले थे, उनके आस पास red fibers मिले थे तो Lisa ने police को इस बारे में भी मदद की जो red fibers थे actually वो उसके जो bobby के car थी उसके floor mat की red fibers थी अब दोस्तों, जैसे मैंने आपको बोला कि जो Lisa है, वो काफी हिम्मत वाली लर्की है, है सिर्फ 17 साल की, लेकिन काफी हिम्मत वाली लर्की है, उसके साथ भी काफी शोर्षन हुआ था, शारारिक शोर्षन हुआ था, जब वो 14 साल की थी, तब से वो अपने Grandmother के साथ रहती थ उस Grandmother का एक Boyfriend भी था, जो Lisa को लगा था, तीन सालों तक फिजिकली अब्यूस कर रहा था, जिस रात को Lisa का Kidnap हुआ था, उस जिन वो अपना Suicide Note लिक रही थी, दोस्तों, आप सोचिए, वो उस जिन मनना चाहती थी, लेकिन उसका Kidnap हो जाता है, और थोरी देर बार अपनी ज अब आप सोच रहे होंगे कि यह जो खुनी है, इसने Lisa को जाने क्यों दिया, जबकि उसको मालूम था, यगर Lisa को छोड़ देगा तो पुलीस के पास चली जाई, यह पकरा जा सकता है, तो उसका रीजन ऐसा था कि Lisa बहुत ही चालाग लड़की थी, वो जो उसका कैप्टर थ फिर बोल रही थी कि जैसे उसके पेरेंस खराब हैं, तो मेरे भी पेरेंस खराब हैं, इस तरह से वो एक दोस्ती कर रही थी बोबी के साथ, और शायद इनी सब रीजन की वज़े से जो बोबी है, उसको बुरा लग गया होगा, और वो शायद इसको नहीं माना चाता होगा इसलिए वह लीशा को लेके एक सुनसान जगह में पहुच जाता है और वहां पे उसको छोर देता है और बोलता है कि पांच मिनित के बाद तुम अपने आखों से पट्टी हटा सकते हो और तब तक वह वहां से निकल जाता है लीशा को जो दुख है दोस्तों वह सिब यहां पे खतम नहीं होता है अपनी जान बचा के आप सोचिए उसके साथ 26 घंटे टक रेप होता है उसके बाद वह अपनी जान बचा के जब अपने घर पहुचती है तो वहां पे भी उसके जो गारजन है वह उसकी पिटाई करते हैं और इसके बातों पे बिल्कुल विश्वास नहीं करते हैं और करीब 5 घंटे तक इसके साथ पूछताच करते हैं कि तुम कहां थे क्या ये सब ये सब उसके बाद वह लोग मानते हैं कि हां ऐसा कुछ हुआ है इसके साथ रेप हुआ है तब जाके 5 घंटे बाद वह लोग प मुटिवेशनल स्पीकर भी बन जाती है अब दोस्तों लीसा ने पुलिस को इतने सारे क्लूज दिये थे सबूत दिये थे कि अब बॉबी को पकाना बहुत ही आसान हो गया था पुलिस के पास भी अल्यडी कुछ सबूत थे उसके बार लीसा ने कार का नाम भी बता दिया कौन उसको गिरफतार कर लिया सबसे पहले उस पर चार्ज लगाया गया लीसा मेंगरी के किड्मैपिंग और रेप की बारे में अब पुलिस को ये पूरा मालूम था कि जितने सारे जो ये दस महिलाओ के रेप और मॉर्डर हुए थे 84 में वो सब सब इसी नहीं किये थे लेकिन पूलिस की पूछताच की एक तरीका होता है वो कितना स्टिकली पूछते हैं तो इस तरीके से पूछने के बाद बौबी हार मान गया और उसने कन्फेस कर लिया कि ये ज़े दस महिलाओ का खून हुआ है वो इसी नहीं किया है उसने पूलिस के सामने पहले चाला की करने की भी कोशिश की उसने का कि मैं कुछ नहीं बोनूँगा उझे एक वकील चाहिए एक टार्नी चाहिए इसब लेकिन पूलिस ने उसकी एक नहीं सुनी और इवेंच्वली फिर इसने कन्फेस कर ही दिया इस केसे सबसे बारा सबूत वो था जो रेड कलर का फाइबर था और जो लीशा मैगवी ने जितने सारे सबूत दिये थे ये दोनों चीजे मिला के ही एकदम पक्का सबूत बन गया था बोबी जो की एक इंस नहीं तो आप सोचे दोस्तों कि ये जो सीरियल किलर्स हैं ये काफी बार बच जाते हैं क्योंकि परियाब जो सबूत है वो पुलिस को न यानि कि वो मरने तक जेल में ही रहेगा और उसकी एक साल बार 1986 में इसका केस जो चल रहा था उसमें ऐसा एक मोर आता है जो काफी अच्छा है शायद और इसको डेट सेंटेंस दे दी जाती है ये अपने डेट सेंटेंस के एगेंज बहुत सारे एपिल्स भी करता है लेकिन कोई भी एपिल इसका काम नहीं आता हाँ एक बात होता है कि डेट सेंटेंस 86 में डिया गया था लेकिन बहुत सालों तक करीब 30 सालों तक इसको डेट सेंटेंस हुआ ही नहीं था फिर जाके 23 एप्रिल 2019 को 30 साल से भी ज्यादा हो गया था इसको डेट सेंटेंस दिये हुए तो इस तिन इसको मौत की सजा हो जाती है विट लीठेल इंग्जेक्शन और दोस्तो इसी तरह से एक और खुंखार सीरल किलर की मौत हो जाती है और जो आखरी विक्टिम थी लीशा मेगभी वो आज ही एकदम हेल्दी है और वो पुलिस में काम कर रही है इस पूरे मामले में जो में लीशा मेगभी की कहानी है उसकी उपर एक film भी बनी है जिसका नाम है Believe Me अब देख सकते हैं तो दोस्तों यही कहानी थी आज की होप करता हूँ यह कहानी आपको अच्छी लगी हो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और आगे बने रही ऐसे और कहानियों के लिए थैंक्यू सो मुच